जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel dj sir classes पर। और हम लोग पढ़ रहे हैं electrician theory, और electrician theory में हम लोगों का जो चल रहा है सेशन, वो चल रहा है सेशन नंबर फाइव। और सेशन नंबर फाइव में मैं क्या पढ़ा रहा हूँ आपको, वैद्युतिक राशियों और प्रतीक के बारे में पढ़ा रहा हूँ। पहले वाली क्लास से अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट दी हुई है, वहां पर आप जाके चेक कीजिए, सारी क्लासें वहां पड़ी हुई है। लाइव सेशन में भी आपको क्लास मिल जाएगी, ठीक है ना। एक और हम लोगों का आपके आपके टॉपिक टू टॉपिक सीरीज चल रहा है, ये रात को जो है क्लास आती है, इस टॉपिक टू टॉपिक क्लास को भी देख सकते हो आप। इस पर्टिकुलर कोई टॉपिक आपका अगर वीक है तो उस टॉपिक के स्टडी के लिए आप उन क्लासेस को देख सकते हो, ठीक है। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत ही आपके पास जरूरी है। इसके अलावा इसके अलावा हम लोग आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे, मतलब कल की क्लास में अपन लोगों ने जो टॉपिक डिस्कस किया था वो डिस्कस किया था आपके अपवर्तक व अपवर्त्य, उस पर मैंने प्रैक्टिस भी करवा दिया था आपको बहुत बढ़िया तरीके से, अपवर्तक और अपवर्त्य के ऊपर। एक आपके टेम्परेचर इक्वेशन मैं आपको पढ़ा रहा था, तापक्रम समीकरण, है ना। तो कल की क्लास में आपने डायग्राम बना रखा है, हम पढ़ क्या रहे थे, तापक्रम समीकरण पढ़ रहे हैं। इससे क्वेश्चन अक्सर आते हैं यार एग्जाम के अंदर, टेम्परेचर इक्वेशन से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं आपको। तो टेम्परेचर इक्वेशन के क्वेश्चन जो है आप ध्यान रखना, ये पूछेंगे आपसे। चलो, तो यहाँ पर हमने क्या किया था कल की क्लास में, इस तरीके से चार स्केल ड्रा किए थे। ये कल की क्लास है, कल वाले आपके लेक्चर में मिल जाएगी। इसके अलावा अभी ये शुरू करना है तो यहाँ से शुरू करना पड़ेगा, ठीक है। अब आप देखना इस जगह पर, यहाँ पर जो था जीरो डिग्री सेल्सियस था, यहाँ पर आपको हंड्रेड डिग्री सेल्सियस था, ये डिग्री सेल्सियस पैमाना है। ये आपके पास क्या है, बत्तीस डिग्री फारेनहाइट है, और ये आपके दो सौ बारह डिग्री फारेनहाइट है, ठीक है। ये फारेनहाइट स्केल है हमारा, है ना। इस तरीके से आप फारेन स्केल को आपके डिवाइड कर दो ताकि आपको ये चीज समझ में आ जाएगी। चलो इस तरीके से।
चलो, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी आप देखना, यहाँ पर जीरो डिग्री र्यूमर था और इस जगह पे आपने लिखा था कितना, अस्सी डिग्री र्यूमर, ठीक है। ये कहाँ से चालू हुआ था यार, दो सौ तिहत्तर केल्विन से स्टार्ट हुआ था और ये आपके पास क्या है, तीन सौ थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पे एंड हो गया था, ठीक है। ये जो है ये आपके पास क्या है, सेल्सियस पैमाना है। ये वाला जो है आपके पास क्या है, सेल्सियस, सेल्सियस पैमाना है। ये जो है आपके फ़ारेनहाइट पैमाना है, फ़ारेनहाइट पैमाना है। और ये जो है ये तीसरा, ये र्यूमर पैमाना है, र्यूमर, र्यूमर पैमाना है। और ये आखिरी जो है ये केल्विन पैमाना है। ये आपके पास क्या है, केल्विन पैमाना, पैमाना है। क्लियर? ये आपके पास क्या है, इतना आप पढ़ चुके थे। इसके अलावा मैंने आपसे कहा था कि यार आप गौर करो इस चीज को, आप फोकस करो कि इस जगह पर ये जितने भी आपकी ये एरो नजर आ रही है, ये वाली आपके पास एरो है ना, ये बेसिकली आपके पास क्या होता है, ये होता है आपके जल का आपके पास क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट है ना, ये जमाव बिंदु होता है। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, जमाव बिंदु। ये आपके पास क्या होगा, जल का जमाव, जमाव बिंदु होगा, जल का जमाव बिंदु होगा। ये आपके पास क्या है, फ्रीजिंग, फ्रीजिंग पॉइंट होगा, ठीक है। और एक दूसरे के साथ इंटरचेंज होगा, है ना, एक दूसरे के साथ आपस में बदलने लायक होगा, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ जब मैं जाऊंगा इस जगह पर, इस जगह पर जब हम फोकस करेंगे ना, इस जगह पे भी हमें क्या चीज देखनी है कि यार यहाँ पर, यहाँ पर आपके पास जो होगा, जैसे कि ये हो गया, साथ में ये हो गया, ये सब आपके एक ही चीज को रिप्रेजेंट करते हैं। और इस जगह पर आने के बाद आपका पानी जो है वो उबाल आ जाता है पानी में। तो ये आपके पास क्या होगा, क्या बोलेंगे इसको, बॉइलिंग पॉइंट, उबाल बिंदु, है ना। तो ये बिंदु जो होगा, ये बिंदु कौन सा होगा, ये बिंदु होगा उबाल बिंदु, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे आपके, उबाल बिंदु, उबाल बिंदु। अभी उबाल बिंदु अच्छा नहीं लग रहा थोड़ा सा, है ना। तो अभी इसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे आपके पास, boiling point, very good, boiling point. ये आपके पास बॉइलिंग पॉइंट होगा, ठीक है। या फिर आप बॉइलिंग पॉइंट आपके नहीं बोलोगे तो फिर आपके पास एक और है, और वो है क्वथनांक, है ना, वो आपके क्वथनांक। तो क्वथनांक से ज्यादा पूछता है ये, ये है क्वथनांक। तो अगर आपसे पूछता है कि भैया जल का क्वथनांक कितना होता है, तो आप बोलोगे सौ डिग्री सेल्सियस। अगर वो कहता है नहीं, फ़ारेनहाइट पैमाने पर जल का क्वथनांक कितना होता है, दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट।
र्यूमर पैमाने पर जल का क्वथनांक कितना होता है? 80 डिग्री आपके पास क्या है? र्यूमर, ठीक है। इसके अलावा केल्विन पर पूछे तो 373, और अगर बहुत प्रिसाइज होगा तो 0.15 आ जाएगा, ठीक है, ये आप ध्यान रखना। ठीक इसी प्रकार से जब ये आपको फ्रीजिंग पॉइंट पूछेगा फारेनहाइट पे तो 32 बताइएगा, जब ये आपके पास क्या है र्यूमर पे पूछेगा तो 0 डिग्री र्यूमर बताइएगा, और आपके केल्विन पे 273 बताओ। यहां तक चीजें क्लियर हो गई थी, सारे के सारे पैमाने आपके क्लियर हो गए। तो एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको यहां से मिल गया, ये वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको ये मिल गया, चार पैमानों के आपको नाम मिल गए। यहां तक कल की क्लास में डिस्कस कर लिया था, है ना। अभी अगर मान लो आप जो है आगे बात करें अपन, तो इसके बाद हम बात करेंगे टेम्परेचर इक्वेशन पे, ये आपने नोट कर लिया था। इसके बाद देखो टेम्परेचर इक्वेशन पे, तो आप देखना यहाँ पर क्या कर रहा हूं मैं, जैसे कि मान लो ये है सी, ये आपके सेल्सियस पैमाना है सी। अभी आप बताओ जो सेल्सियस पैमाना है जीरो से इनिशिएट हो रहा है कि नहीं हो रहा? सेल्सियस पैमाना आपके जीरो से इनिशिएट हो रहा है, है ना, तो ये जीरो से इनिशिएट हो रहा है, और कितना आपके पास आ, आपके हंड्रेड माइनस आपके पास जीरो, ये आपके टेम्परेचर इंटरवल है उस पर्टिकुलर स्केल के ऊपर, ठीक है। और ये किसके बराबर होगा? अभी फारेनहाइट पैमाना और कहां से इनिशिएट हो रहा है? बत्तीस से, ठीक है ना, और ये 212 माइनस आपके 32, ठीक है। तो देखो ये आरंभिक तापक्रम है, ये आपके पास अंतिम तापक्रम और आरंभिक तापक्रम का अंतर है, बेसिकली ये तापांतर है, है ना। तो अभी इसके बाद हम बात करेंगे ये र्यूमर, र्यूमर में भी आरंभिक तापक्रम कितना है? जीरो है, और ये आपके पास क्या हो गया? 80 माइनस आपके क्या हो जाएगा? जीरो, 80 माइनस आपके जीरो। चलो सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो C बटा सौ बराबर ये आपके F minus बत्तीस बटा इसका इंटरवल कितना हो जाएगा? 180, है ना, और बराबर ये आपके R बटा अस्सी। क्लियर? ये भी आपसे जो है फॉर्म दिखा दिखा सकता है, है ना, इस फॉर्म को भी डायरेक्ट आपके चेक करवा सकता है कि भैया बताओ कौन सा वाला जो आपके पद है वो सही पद है, कौन सा वाला आपके सही लिखा हुआ है। अच्छा आपको पता है ना आनुपातिक पद जो होते हैं उसमें हम भाग लगाते हैं किसी भी चीज का तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो अभी देखो मैं भाग लगा रहा हूं यहाँ पे, यहाँ देखो इस सबको आपके 20 से काटा जा सकता है। देखो ये भी 20 से डिविजिबल है, ये भी 20 से डिविजिबल है, ये भी 20 से डिविजिबल है, तो इन सबको 20 से काटा जा सकता है। तो 20 से आप भाग लगाओगे तो क्या बन जाएगा, इक्वेशन आपके पास बन जाएगा C बटा पांच बराबर ये आपके पास F minus के बत्तीस बटा कितना हो जाएगा 9, और यहां पर आपके पास क्या होगा R बटा चार। ये आपके पास क्या है, समीकरण है टेम्परेचर इक्वेशन। इसे तापक्रम समीकरण कहते हैं। अभी केल्विन वाले भी ला रहा हूं, है ना, इसे तापक्रम समीकरण कहते हैं। तो इसे तापक्रम तापक्रम समीकरण समीकरण कहते हैं। तो ये आपकी टेम्परेचर इक्वेशन है। अब जैसे दिमाग में उठता है कि यार सब चीज लिख लिया इन्होंने, इन्होंने आपके ये क्यों नहीं लिखा, आपके केल्विन वाले पर तो कोई हवाला ही नहीं दिया। तो चलो केल्विन वाले का हवाला देते हैं इधर की तरफ। केल्विन वाला जो है ना वो चीज समझते हैं कि वो आपके पास कैसे। अब देखना, जब भी आपको कोई सेल्सियस को केल्विन में बदलना हो तो आप मत, मत कुछ मत करना, केवल आपके 273 उसमें ऐड कर देना। तो आपके फॉर्मूला क्या हो जाएगा, के बराबर क्या हो जाएगा आपके पास सी प्लस 273, ठीक है, ये आपने करना है तो आपको केल्विन मिल जाएगा। केल्विन जब भी चाहिए आप, जैसे कि मान लो इधर की तरफ आपने जीरो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपने जीरो लिखा हुआ है, तो क्या किया, सेल्सियस में जीरो प्लस टू सेवेंटी थ्री किया, फिर हंड्रेड पे क्या किया, हंड्रेड प्लस टू सेवेंटी थ्री, मतलब आपके पास थ्री सेवेंटी थ्री कर दिया, तो आपके पास ये आ गया। अभी कोई भी आपके पास है, जैसे सपोज मान लो आपसे सेल्सियस सेल्सियस बोलता है कि भाई 200 डिग्री सेल्सियस है हमारे पास, इसको आपके पास किसमें चेंज कीजिए, केल्विन में चेंज कीजिए। तो कुछ नहीं करना है आपको, केल्विन निकालने के लिए ये आपके पास 200 प्लस 273 बराबर 473, ये केल्विन में आपका कन्वर्ट हो गया, ठीक है ना। तो जब भी आपको केल्विन चाहिए होगा ना तो सेल्सियस में कन्वर्ट कर देना। सेल्सियस आने के बाद वो केल्विन को किसी में भी कन्वर्ट करवाए, आप बहुत आसानी से इस समीकरण का इस्तेमाल करके परिवर्तित कर सकते हो। फटाफट उतारो। गुड मॉर्निंग पूजा। चलिए पहले तो जो भी इस क्लास से जुड़े हुए बच्चे हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन सभी इस क्लास को लाइक करें। इसके अलावा इस क्लास को अपने मित्रों में शेयर करें और फिर बाद में पढ़ना स्टार्ट करें। ये काम आपने रोज करना है, बिना बोले करना है और जिम्मेदारी से करना है। मतलब आपको इस चीज की आपके पास इंपॉर्टेंस समझ में आनी चाहिए, क्योंकि देखो जो मेरी क्लासें हैं वो अगर आप शेयर नहीं करोगे, आगे नहीं पहुंचाओगे शेयर को, क्लास को, तो वो आगे तक नहीं जाएगी, वो एक ही जगह पे रुकी हुई होगी, है ना। तो जिन बच्चों को फायदा मिल सकता है, जिन लोगों को आपके फायदा मिल सकता है, वहां तक अगर क्लास ही नहीं पहुंचेगी तो मतलब ही नहीं बनता है पढ़ने पढ़ाने का, है ना। अगर आप ऑनलाइन पढ़ा रहे हो तो ऑल इंडिया लेवल के बच्चों को फायदा होना चाहिए। इंडिया के बाहर भी अगर कोई बच्चा मुझे देख रहा है, सुन रहा है और इस लैंग्वेज को समझता है तो उसे फायदा होना चाहिए। और यही मकसद होता है आपके ऑनलाइन का। ये नहीं कि भाई मैं अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट के बच्चों को और अपने क्षेत्र के जो मुझे जानते हैं केवल उनको पढ़ाऊं।
डन है, चलो अब देखना यहाँ पर क्वेश्चन निकल कर आता है कुछ, आपसे कहता है कि निम्न में से वह कौन सा तापक्रम है जिस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाना समान पाठ्यांक देता है। बड़ा पॉपुलर क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन और देता है कि निम्न में से वह कौन सा तापक्रम है जिस पर फ़ारेनहाइट और र्यूमर पैमाने जो है समान पाठ्यांक देते हैं। हा? निम्न में से वह कौन सा आपके पास है जिस पर फ़ारेनहाइट और र्यूमर जो है वो समान पाठ्यांक देते हैं, एक जैसी रीडिंग देते हैं, ये आपको बताना है। तो दो क्वेश्चन बड़े पॉपुलर हैं, ये दोनों क्वेश्चन आपको आने चाहिए। इसके अलावा टेम्परेचर कोई सा भी देखे किसी में भी बदला बदलवा सकता है, तो वो भी आपको आना चाहिए, ठीक है ना। चलो अभी जो है हम बात करते हैं, इसको सवाल करते उतार लिया। इसके बाद देखो, जैसे कि मान लो ये इक्वेशन है आपका, है ना, और ये इक्वेशन आपने काम है, तो इस इक्वेशन में देखना, जैसे कि मान लो मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन लिख रहा हूँ यहाँ पे आपके लिए, और ये क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। मैंने कहा निम्न में से वह कौन सा आपके पास पाठ्यांक है जिस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने समान पाठ्यांक देते हैं, है ना। तो निम्न में से निम्न में से वह कौन सा पाठ्यांक है, कौन सा पाठ्यांक पाठ्यांक है जिस पर जिस पर सेल्सियस जिस पर सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट फ़ारेनहाइट पैमाने पैमाने समान पाठ्यांक देते हैं, समान पाठ्यांक देते हैं। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो ये दोनों आपके समान पाठ्यांक देते हैं, ये आपका प्रश्न है, इस प्रश्न को आपने करना है। तो अभी देखना टेम्परेचर इक्वेशन आपको पता है, टेम्परेचर इक्वेशन क्या है। टेम्परेचर इक्वेशन जो है हम मान के चल रहे हैं कि सी सी है ना, इसका यहाँ पे मैं हल लिखा रहा हूं। मैंने कहा कि हम मान रहे हैं कि माना कि माना कि C बराबर F बराबर X, ऐसा मान सकते हैं। X की वैल्यू निकाल लेते हैं कि C बराबर F बराबर X, ये टेम्परेचर वे, वे, वे रीडिंग है जिस रीडिंग पर ये दोनों आपके सेम टेम्परेचर शो करेंगे, सेम पाठ्यांक देंगे, है ना। तो आप बताओ यहां से x बटा पांच ऐसे लिख सकते हैं, x बटा पांच, मैंने c की जगह पे x लिखा है बस, है ना। और इधर आपके पास क्या है f, f की जगह पे मैं x लिख रहा हूं, f माइनस आपके पास क्या है बत्तीस है, तो मैंने x माइनस बत्तीस कर दिया, ठीक है ना। F माइनस बत्तीस है तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, x माइनस बत्तीस कर दिया और बटा ये आपके नौ कर दिया।
ठीक है, अब कुछ नहीं किया है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसको इससे गुणा करेंगे और इसको इससे गुणा करेंगे। तो इसको आप इससे गुणा कर देना, इसको इससे गुणा कर देना। आप देखो जब आप इसको इससे गुणा करोगे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, नाइन एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। और ये आपके बराबर का चिन्ह है, इसको इधर के तरफ लेके जाओ और देखो इसको इससे भी गुणा करेंगे और इसको इससे भी गुणा करेंगे। जब इसको इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, पांच एक्स और ये माइनस, ठीक है। अभी आप देखो इसको इससे गुणा करते हैं तो कितना हो जाएगा, एक सौ पचास, वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। एक मिनट रुको जरा, वन फिफ्टी सिक्स नहीं होगा, एक सौ साठ हो जाएगा, है ना। पांच दूनी दस और ये तो एक सौ साठ हो जाएगा ये आपके, क्लियर। अब आप देखना यहां से हम आगे बात करते हैं, यहां से आगे बात करते हैं तो इसको इधर लेकर आओगे, ये माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा और यहां पर आपके पास बचेगा कितना, चार एक्स। तो ये चार एक्स, चार एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस के एक सौ साठ। और यहां से आपके पास क्या है, चार को हटा दो, तो चार को जैसे ही हटाओगे ये आपके पास कितना हो जाएगा यहाँ पे चार चालीस बार, तो x का मान जो आएगा वो आएगा माइनस चालीस डिग्री। आप चाहे माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस बोलो या फिर आप माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट बोलो, माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट बोलो, बात एक है, है ना। तो आंसर आपके पास क्या होगा, माइनस फोर्टी। तो आप ये बोलोगे माइनस फोर्टी, है ना। वे आपके पास क्या है, रीडिंग है जिस पर दोनों पैमाने समान पाठ्यांक प्रदर्शित करते हैं। मतलब C का वैल्यू F के बराबर होगा, F का वैल्यू C के बराबर होगा, है ना। और इसको डायरेक्ट आपको लर्न करना है, जैसे कि क्वेश्चन आया तो वहां पे सॉल्व नहीं करना है, इसको जैसे थ्योरेटिकल याद नहीं रखते हैं क्या अपन, वैसे याद रखना है, क्योंकि न जाने कितनी ही बार आपके प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछा हुआ प्रश्न है, है ना। इसको परिचय देने की जरूरत नहीं है, उतारो, डन। चलो, तो ये आपके पास पहला क्वेश्चन हुआ है इस जगह से। अभी आपके पास क्या अगला एक क्वेश्चन और बोला था मैंने कि वह कौन सा तापक्रम है जब भी आपके पास क्या है, फारेनहाइट और र्यूमर समान पाठ्यांक देंगे, है ना। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं यहाँ पे, ये क्वेश्चन नंबर दूसरा है, वह कौन सा तापक्रम है, वह कौन सा तापक्रम तापक्रम है जिस पर जिस पर फारेनहाइट जिस पर फारेनहाइट फ़ारेनहाइट तथा फ़ारेनहाइट तथा र्यूमर र्यूमर पैमाने समान पाठ्यांक देंगे, समान पाठ्यांक आपके देंगे, समान पाठ्यांक देंगे। ये आपको बताना है कि वो कौन सी रीडिंग है, कौन सी जगह है जहां पर ये सब भाई जो है दोनों के दोनों सेम रीडिंग देना चालू कर देंगे। ये है। तो वापस वही करेंगे अपन, इसको हल करेंगे। जैसे कि मान लो, तो हल कैसे करेंगे, मान लेते हैं कि भैया वो जो वो जो रीडिंग है ना, वो रीडिंग एक्स है, तो ये आपके पास फ़ारेनहाइट हो गया और ये आपके पास क्या हो गया, र्यूमर हो गया, और वो रीडिंग जो आप कह रहे हो वो रीडिंग आपके पास कितनी है, एक्स है, वो रीडिंग आपके पास क्या है, एक्स है, ये हमने मान लिया। ठीक है, अब आप देखना यहां मैं रख रहा हूं तो x माइनस के बत्तीस बटा नौ है ना, x माइनस बत्तीस बटा नौ, और इस जगह से हम बात करें तो ये आपके पास हो जाएगा x बटा चार, है ना, x बटा चार। अब कुछ नहीं करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है और आपके पास क्या है, हल करना है बस, और कुछ नहीं करना। तो इसको इससे गुणा कर देते हैं, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, चार एक्स, है ना। इसको इस पूरे पद से गुणा करेंगे, इसको इससे गुणा करेंगे, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, चार एक्स। अच्छा इधर देखो, ये आपके पास इसको इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा आपके पास, एक सौ बीस तो एक हो जाएगा, चार दूनी आठ तो वन ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो माइनस के वन ट्वेंटी एट। ठीक है, अभी आप देखना बराबर इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ एक्स। ठीक है, अब देखना मैं क्या करने वाला हूं, ये चार एक्स जो है ये इधर की तरफ लेके जा रहा हूं, तो चार एक्स को जब आप इधर की तरफ लेके जाओगे तो आपके पास बचेगा क्या, बचेगा आपके पास माइनस के एक सौ अट्ठाईस बराबर ये नौ एक्स माइनस के चार एक्स बराबर आपके पास बचेगा पांच एक्स। क्लियर। अब आपने एक्स का वैल्यू चाहिए है ना, तो x का मान निकाल लो बस केवल, तो x का मान चाहिए ना, तो हम x का मान निकाल लेते हैं यार यहाँ से। तो ये आपके पास क्या है, x बराबर माइनस के एक सौ अट्ठाईस बटा पांच, माइनस के एक सौ अट्ठाईस बटा पांच। क्लियर। अभी आपके पांच का भाग लगा दो, ठीक है, तो पांच का भाग लगाओगे तो कितना हो जाएगा, ये आपके पास 25 पॉइंट आपके छह। अब इसको 25.6 को डिग्री र्यूमर बोलो या फिर आप 25.6 डिग्री फ़ारेनहाइट बोलो, अभी कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां बाकी माइनस भी लगा लेना यार, है ना। ये पीछे वाले में गलती तो नहीं करी थी अपन ने, एक बार देखना जरा, नहीं करी थी पक्का? एक मिनट रुको यार, मुझे लगता है करी है अपन ने।
करिए नहीं करिए, दोनों में माइनस आ रहे हैं, है ना, माइनस के साथ ही लिखे हैं मैंने। चलो अभी आपके पास क्या है, इसको आप उतारो फटाफट, हो गया। ये दो क्वेश्चन है, मतलब अभी जो है सारे क्वेश्चन हो या ना हो, ये दो क्वेश्चन तो आपने याद करके जाने ही जाने है ना, इसके ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। आपसे अगर कहता है कि भैया वह कौन सा तापक्रम है, बोले एक तो जो है माइनस चालीस आपके पास होता है और दूसरा आपके पास कितना होता है, माइनस के पच्चीस पॉइंट छह होता है। तो माइनस के पच्चीस पॉइंट छह पर फारेनहाइट और र्यूमर सेम रीडिंग देते हैं और माइनस के चालीस पर सेल्सियस और फारेनहाइट जो है वो सेम रीडिंग देते हैं। बात समझ में आ गई यहाँ तक चीजें? चलो अब इसके बाद रैंडम टेम्परेचर को किसी में भी परिवर्तित करने को कहेगा। एक तो ये क्वेश्चन हो गया है ना, एक दूसरे जो क्वेश्चन होंगे ना वो रैंडम कोई भी टेम्परेचर दे देगा, बोलेगा भैया इसको चेंज करके दो आप, है ना, इसको क्या कर दो आप, चेंज करके दो। जैसे कि मान लो मैं आपसे अभी टेम्परेचर इक्वेशन को वापस अपन लिख लेते हैं एक बार पास में अपने, और फिर दोबारा इन सवालों को देखते हैं। जैसे कि आपका जो सूत्र है इस सूत्र पर ही आधारित होगा, ये सी बटा पांच, ठीक है ना, सी बटा बटा पांच बराबर एफ माइनस आपके बत्तीस बटा नौ, एफ माइनस बत्तीस बटा आपके पास क्या है नौ, ठीक है ना, बराबर आर बटा चार। क्लियर? ये आपके पास टेम्परेचर इक्वेशन है और इस टेम्परेचर इक्वेशन से आपने सवाल करने हैं सारे के सारे, ठीक है। अब आप देखना जो दिया होगा उसे आप रख लेना और जो नहीं दिया होगा उसे नजरअंदाज कर देना। जैसे फॉर एग्जांपल जब भी मेरे को आपके पास क्या है सेल्सियस और फारेनहाइट दिया था तब मैंने इसको नजरअंदाज कर दिया था और केवल ये सूत्र इस्तेमाल किया था, है ना। जब मेरे को आपके फारेनहाइट और र्यूमर दिया था तब मैंने इसको नजरअंदाज कर दिया था और केवल इसी इस दो को ही लिया था। ये आपने ध्यान रखना है, इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना है। एक तरीका और है, देखो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब आप समझोगे ना तो ये सवाल आपके जैसे कि मान रखकर, एक तो होता है मान रखकर, जैसे फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन करवाता हूँ फिर दोनों में फर्क बताऊंगा और उस फर्क से आप महसूस करना कि प्रतियोगिता परीक्षाओं के हिसाब से जहां पर कम समय में आपको क्वेश्चन हिट करने होते हैं कौन सा वाला ज्यादा बेहतर है, है ना, कौन सा वाला ज्यादा बेहतर है। तो अभी आप देखना, जैसे कि मान लो एक क्वेश्चन बोल रहा हूं मैं कि आप एक सौ चालीस, 140 डिग्री सेल्सियस को आ, को आपके किसमें र्यूमर में बदलो, है ना, डिग्री र्यूमर में बदलो। ये एक क्वेश्चन है आपका, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपके तीन, जिसमें आपसे पूछा माइनस चालीस डिग्री से। अब आपने क्या किया कि भाई सी बटा पांच बराबर आर बटा चार, अभी सी का मान रखा है यहाँ पे आपने, तो सी बराबर कितना दे दिया, ये आपके 140 बटा पांच, ठीक है, 140 बटा पांच बराबर आर बटा चार, ठीक है। अभी सॉल्व कर लेते हैं अपन, तो सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा आपके पास, ठीक है, ये आपके पास कितना हो जाएगा 28, और फिर इसको इससे गुणा कर लो तो आर का मान निकालना है आपको, तो आर की वैल्यू निकालने के लिए कितना हो जाएगा, इसको इससे गुणा कर लेते हैं 28 से, तो कितना हो जाएगा चार अट्ठे बत्तीस का दो और चार दूनी आठ, आठ और तीन आपके पास कितना, तो ये आपके डिग्री र्यूमर में आ गया, ये डिग्री र्यूमर में आ गया। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो आपने क्या किया, डिग्री र्यूमर में वैल्यू निकाल के दे दी कि यार इस तरीके से। लेकिन आप देखना यहाँ आपने कंप्लीट फॉर्मूला पर डिपेंड रहे, है ना। आपने भाग लगाया इसका कि भैया पांच दूनी दस, चार पांच अट्ठे चालीस, अट्ठाईस, और यहाँ से वज्र गुणा कर दिया और वज्र गुणा करके मान निकाल के दे दिया, ठीक है ना। एक तरीका तो ये है जिसके अंदर आपने फॉर्मूला लिखा, फॉर्मूला में वैल्यू पुट करी और फिर उसके बाद एक आपके पास इस फॉर्मूला की समझ हो। जैसे कि मान लो अभी आपको समझ में आना चाहिए, मैं अगर कहता हूं कि भाई आपके पास x, x बटा ए बराबर y बटा b बराबर z बटा c, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x का वैल्यू ये है और इसका वैल्यू ये है, पता है इसका मतलब ये होता है। अच्छा, y का मतलब b है और b का मतलब ये है। इसके अलावा c का, z का मतलब c है और c का मतलब आपके पास क्या है, z है, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। अभी कहीं पर अगर मान लो ऐसे लिखा हुआ है ax बराबर by, तो इसका मतलब क्या है कि x का वैल्यू जो है वो b है और y का वैल्यू जो है वो a है। आप चाहो तो निकाल के देख लो, ठीक है। ये इनके मायने होते हैं मैथमेटिक्स में। तो अगर आपको ये चीज समझ में आती है तो इस टेम्परेचर इक्वेशन पे वापस आओ, आप समझ समझना कि C बेसिकली क्या है। C बेसिकली पांच है, C बेसिकली आपके पास क्या है, पांच है, है ना। अभी F नौ नहीं है, है ना। F माइनस बत्तीस जो है वो नौ के बराबर है। ये F माइनस बत्तीस जो है वो आपके पास कितना है, नौ के बराबर है, ठीक ना। F नौ नहीं है, F माइनस बत्तीस जो है वो किसके बराबर है, नौ के बराबर है। अच्छा, और देखते हैं अपन, यहां पर देखते हैं इस जगह पे R की वैल्यू किसके बराबर है, चार के बराबर है। R की वैल्यू किसके बराबर है, चार के बराबर है। इसका मतलब जब आपको सेल्सियस दिखता है तो सेल्सियस में मुझे पांच नजर आता है। जब आपको फ़ारेनहाइट देता है तो आप फ़ारेनहाइट में से 32 कम करने की कोशिश करते हो और 32 कम करने के बाद जो वैल्यू बचती है ना वो आपके नौ के बराबर दिखती है। इसी प्रकार से जब आपको र्यूमर दिया जाता है तो आपको क्या दिखता है, वो चार नजर आता है, है ना। अब हम वापस इस प्रश्न की तरफ चलते हैं, आपके प्रश्न की तरफ।
ये आपका प्रश्न है, ये रहा आपका प्रश्न। अब आप देखना इसने क्या कहा कि 40 140 डिग्री सेल्सियस, तो देखना आपके पास 140 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है और डिग्री सेल्सियस का मतलब तो पांच होता है ना, तो इसका मतलब पांच का मतलब जो है इसने कितना दे रखा है, 140 दे रखा है। और पूछ क्या रहा है, र्यूमर, और र्यूमर क्या है, चार है, र्यूमर क्या है, चार है। तो अभी आप देखना जब पांच का मतलब 140 है तो एक अनुपात का मतलब कितना होगा, है? एक अनुपात का मतलब कितना होगा, 28। अच्छा, जब एक अनुपात का मतलब ये है तो अगर मैं इसको चार से गुणा कर दूंगा तो चार अनुपात आ जाएगा, है ना, तो चार का मतलब कितना होगा, ठीक है, तो आपके पास कितना, वापस वही वैल्यू आके गई, ये आपके पास कितना 112 डिग्री। तो आप मुझे बताओ ऐसे मान रखना ज्यादा बेहतर या ऐसे करना ज्यादा बेहतर? हा? अभी जैसे कि मान लो एक क्वेश्चन और देता हूं मैं आपके लिए, एक क्वेश्चन आपको और देता हूं, है ना, जिसमें मैंने कहा है आपसे कि भैया ये क्वेश्चन नंबर फोर है। मैंने ऐसे कहा आपसे पास कि 224 डिग्री सेल्सियस को डिग्री र्यूमर में बदलो, ये मैंने आपसे कहा 240, एक मिनट रुको, 24 की जगह 25 कर लो, ये आपके पास थोड़ा कंप्लीटली डिविजिबल वैल्यूज लिख लो, फिर उसके बाद जब समझ में आ जाएगा ना तब छेड़छाड़ करते रहना, फिर कोई दिक्कत नहीं है। या मान लो ये चलो 220 कर लो, 220 आपके पास क्या है, डिग्री सेल्सियस को डिग्री र्यूमर में बदलो। अब आप देखना इस प्रश्न को अपन अगर लगाते हैं तो आप मुझे एक बात बताओ, उतार उतार रहे हो आप प्रश्न, उतार लिया? हाँ। अब आप मुझे बताओ कि पांच सेल्सियस का मतलब मुझे पांच समझ में आता है, सेल्सियस का मतलब जो है मुझे पांच समझ में आता है, र्यूमर का मतलब मुझे चार समझ में आता है। मुझे ये समझ में आता है कि पांच वैल्यू दी हुई है और चार वैल्यू मेरे से पूछ रहा है, और एफ माइनस बत्तीस जो है वो नो के बराबर है, मतलब अगर नो वैल्यू पता लग गई तो it means मेरे पास एफ माइनस बत्तीस वैल्यू पड़ी हुई है। तो आप बताओ जब पांच रेशो पांच का मतलब पांच यूनिट का मतलब 220 है, है ना, एक का कितना हो जाएगा, या एक का आपके पास 44 हो जाएगा। अब मुझे बताओ एक का अगर 44 है तो फिर आपके पास चार का कितना हो जाएगा, है ना, तो चार का आपके पास कितना 170, ठीक है, ये आपके पास चार चौक आपके पास 160 तो ये हो गए, और फिर उसके बाद उसमें चार चौक 16 और जोड़ दो तो 176 हो जाएगा, 176 डिग्री र्यूमर, ठीक है ना। अब ये ज्यादा आसान है कि नहीं है, ये अप्रोच ज्यादा आसान है जिसमें अब अभी देखो आप इक्वेशन की तरफ नहीं जाते हो, अब आप इक्वेशन की तरफ नहीं जाते हो, अभी आप क्या पकड़ते हो सीधे सीधे कि यार सेल्सियस मतलब फाइव, र्यूमर मतलब चार, है ना, और एफ माइनस बत्तीस का मतलब आपके पास क्या है, नो है। तो अगर मुझे एफ माइनस बत्तीस दिया हुआ है इट मीन्स नो की वैल्यू मेरे पास है, है ना। एफ दिया हुआ है तो पहले मैं एफ से एफ माइनस आपके बत्तीस निकालने की निकालूंगा और फिर उसे नो से इक्वेट करूंगा। बस फ़ारेनहाइट में थोड़ा सा ऐसा ध्यान देना, है ना, बाकी तो उसके सवाल भी आपके हो जाएंगे। जैसे अभी क्या है, अपन अब बात करते हैं, एक क्वेश्चन और देखते हैं। यहाँ जो है मैं आपसे कह रहा हूं, सपोज मान लो 148, 148 डिग्री र्यूमर को डिग्री सेल्सियस में बदलो, ये वैल्यू आपको दिया हुआ है, है ना, ये वैल्यू आपको दिया हुआ है। चलो करो, डिग्री र्यूमर को डिग्री सेल्सियस में बदलो। आ गया, आसान ही था। देखो आपको र्यूमर दिया हुआ है, आपको समझ में आता है तो र्यूमर का रेशियो क्या है, चार होता है, है ना। आप देखो चार का मतलब, ये चार का मतलब ये दिया हुआ है, ठीक है, और चार का मतलब ये दिया हुआ है, और मुझे मतलब किसका निकालना है, पांच का मतलब निकालना है, है ना, कि पांच का मतलब क्या होता है। तो चार कैंसिल आउट कर दूं, ये मैंने कैंसिल आउट कर दिया एक बार, तो चार से कितनी बार जाएगा, चार तिया बारह, ठीक है, बचा कितना दो, ये आपके पास अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, कितना हो गया थर्टी सेवन। तो एक का मतलब थर्टी सेवन है, तो फिर पांच का मतलब कितना होगा, बोले सिंपल थर्टी सेवन को पांच से गुणा कर दो सर, पांच से मतलब हो जाएगा, है ना। तो कितना हो जाएगा आपके पास, पांच सत्ते पैंतीस का पांच, और आपके पास पांच तिया पंद्रह, पंद्रह और आपके पास तीन कितना, वन एटी फाइव। तो ये वन एटी फाइव डिग्री सेल्सियस ये आपका आंसर आएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। इस तरीके से आपने करना है इन सवालों को। ऐसे बहुत सारे सवाल मिल जाएंगे आपको, बुक वगैरह खोलोगे तो आप टेस्ट वन पर जाकर प्रैक्टिस कर सकते हो, टेस्ट वन पर भी आपको मिल जाएंगे सवाल। अच्छा अभी देखना यहाँ पर।
एक क्वेश्चन और देखें, चलो करो जरा एक क्वेश्चन और करो। ये आपके पास क्या, मैंने एक क्वेश्चन दिया आपको, क्वेश्चन नंबर शायद फाइव है ये, ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम बात करते हैं 122 डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में, आप जो है डिग्री सेल्सियस में बदलो, ठीक है, 122 डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में बदलो। ये फ़ारेनहाइट वैल्यू है, इसकी सेल्सियस वैल्यू देनी है। अच्छा बताओ, क्या फ़ारेनहाइट वैल्यू नौ के बराबर होती है? क्या फ़ारेनहाइट वैल्यू नौ के बराबर होती है? नहीं। बोले गुरु जी फ़ारेनहाइट वैल्यू नहीं होती। आप देखो यहां पर मैं बात करूं तो सी बटा पांच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर आपके आर बटा चार। अच्छा सी का मतलब पांच होता है, है ना, आर का मतलब चार होता है और एफ माइनस बत्तीस का मतलब नौ होता है। मीन्स ये नौ के बराबर नहीं है गुरुजी। अगर इसमें से बत्तीस कम कर दिया जाए तो जो भी वैल्यू आती है वो नौ के बराबर, राइट, है ना। अगर इसमें से बत्तीस कम कर दिया जाए तो जो भी वैल्यू आती है वो जो है नौ के बराबर होगी। तो अब बताओ इसमें से अगर मैं माइनस के आपके बत्तीस कर दूं कम तो वैल्यू कितनी आएगी? नब्बे आ रही है। तो ये नब्बे जो है वो किसके बराबर है? नौ के। तो अभी बताओ एक का मतलब कितना होगा? एक का मतलब आपके पास दस होगा। एक का मतलब दस है तो पांच का मतलब क्या होगा? पचास डिग्री सेल्सियस। तो आंसर आपके पास कितना हो जाएगा? फिफ्टी डिग्री सेल्सियस। क्लियर है, है ना, यहां तक चीजें क्लियर है? चलो वेरी गुड। अच्छा एक क्वेश्चन और करवा दें इसका, ठीक है, एक क्वेश्चन और करवा देते हैं आपको रैंडम। तो चलो एक क्वेश्चन जो है और, या फिर कर लोगे, बोलो, या तो कर लेंगे या फिर रैंडम एक क्वेश्चन और करते हैं। अभी अपन क्या करते हैं, इधर की तरफ केल्विन टेम्परेचर जो है ना, केल्विन टेम्परेचर को कन्वर्ट करवाते हैं, है ना। तो लिखो इसके अंदर चार सौ, चार सौ केल्विन तापक्रम को, 400 केल्विन तापक्रम को र्यूमर में बदलो, 400 केल्विन तापक्रम को र्यूमर में बदलो। तो यहां पर हमारे पास क्या दे रखा है, एक टेम्परेचर दे रखा है और वो दे रखा है केल्विन में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, और ये दे रखा है 400 केल्विन को आपको चेंज करना है किसमें, र्यूमर में, र्यूमर में बदलो। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, केल्विन को सेल्सियस में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है ना, और फिर उसके बाद इसको र्यूमर तक लेकर आना पड़ेगा, है ना। तो लाओ फटाफट भाइयों।
चलो इधर आ जाओ, सामने देखते हैं। तो सबसे पहले देखो, ये जो आपके पास केल्विन है ना, इस केल्विन को हमें चेंज करना है सेल्सियस में। अब आप देखना यहाँ पर क्या होता है, के जो होता है ना वो आपके पास क्या होता है 273 प्लस आपके पास सी, है ना। यहाँ से अगर मैं आपके पास क्या है के वैल्यू है तो हमको समझ में आता है कि 273 ज्यादा है, है ना। के वैल्यू आपके पास क्या है, मुझे समझ में क्या आती है कि के वैल्यू क्या होती है, बोले 273 ज्यादा होती है, तो 273 अपन कम कर दें, है ना। तो 273 जो है हम कम कर देते हैं यहाँ से, तो ये आपके पास जो सेल्सियस होगा वो हो जाएगा आपके पास के माइनस आपके 273, ठीक है ना। कुछ नहीं किया मैंने, इस सी को तो ये रखा है, इसको इधर लिया है, तो के माइनस टू सेवेंटी थ्री, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास कितना हो गया, 400 माइनस के टू सेवेंटी थ्री, ठीक है। घटा दो तो घटाते से ही आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास 7, ये हो जाएगा आपके पास 2, और यहां से आपके पास कितना, आ, कितना एक, 127 है ना। तो 127 डिग्री ये आपके पास क्या है, सेल्सियस, ये सेल्सियस में कन्वर्ट हो गया, है ना। ये आपके पास क्या है, सेल्सियस में कन्वर्ट हो गया। अब आप देखना यहाँ पर सेल्सियस आ गया और सेल्सियस मतलब 5 आ गया, सेल्सियस मतलब क्या आ गया, 5 आ गया, है ना। तो आपने समझना आपके पास आया क्या, बोले सेल्सियस वैल्यू हमारे पास है, है ना। और ये आपके पास क्या है, 127 जो आपके पास डिग्री सेल्सियस है, बेसिकली 5 की वैल्यू है, है ना। अच्छा, आपसे पूछा क्या है, र्यूमर पूछा है ना। र्यूमर का मतलब आपको 4 समझ में आता है ना, आपके पास 5 की वैल्यू है और 4 की वैल्यू आपको निकालनी है। अभी मुझे बताओ, जब आपके 5 की वैल्यू ये है तो अभी आपके 1 का मान कितना होगा, ये कितना हो जाएगा? टू फाइव फोर, ठीक है ना, पच्चीस पॉइंट चार। एक का मतलब, एक का मतलब जो है पच्चीस पॉइंट चार है। अब एक बात बताओ, एक का मतलब पच्चीस पॉइंट चार है तो मैं इसको अगर चार से गुणा करूंगा तो ये चार का मान हो जाएगा ना, वेरी गुड। अभी एक चार का मान हो जाएगा तो बस कुछ मत करो, ये कितना हो जाएगा तो एक सौ चार चौक आपके पास सोलह, वन पॉइंट सिक्स, तो एक सौ एक पॉइंट छह डिग्री र्यूमर ये आ रहा है। चलो तो आपके पास कितना हो गया वन जीरो वन पॉइंट आपके पास क्या है सिक्स डिग्री र्यूमर इसका कन्वर्जन होगा। क्लियर है? तापक्रम में परिवर्तन आ गया पक्का? चलो ठीक है, एक कन्वर्जन और करके बताओ, इसको उतार लो, फिर उसके बाद एक और करो, ये लास्ट क्वेश्चन होगा, उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे। देखो जरा, 302 डिग्री फारेनहाइट, 302 डिग्री फारेनहाइट को 302 डिग्री फारेनहाइट को केल्विन में परिवर्तित करो। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर आठ लिख रहा हूं यहाँ पे मैं। ये आपके पास 302 डिग्री फारेनहाइट को आपके केल्विन में बदलो। ऑनलाइन में जो आप पर पढ़ रहे हैं ये बच्चे भी आपके पास जवाब दो, स्पेशली ऐप वाले बच्चे, है ना, ऐप वाले बच्चे। तो ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर दो कमेंट बॉक्स में फटाफट, बिना समय गवाए। हो गया कन्वर्ट? जल्दी करो यार।
चलो हो गया। अभी ना तो इधर यूट्यूब के बच्चों ने जवाब दिया, ना ही ऐप के बच्चों ने जवाब दिया, और ना ही आप लोगों ने जवाब दिया। आ गया चार सौ तेईस, वेरी गुड। ये बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए चार सौ, ऑप्शन नंबर ए बता दिया चार सौ तेईस केल्विन के डिग्री केल्विन, ठीक है ना। हाँ और बोलो, और किसी बच्चे का कोई दूसरा आ रहा हो तो। अच्छा एक बात तो समझ में आता है कि एफ का वैल्यू नौ के बराबर नहीं होता। जैसे कि डायरेक्ट सेल्सियस पांच के बराबर है, डायरेक्ट र्यूमर आपके चार के बराबर है, ठीक वैसे डायरेक्ट फारेनहाइट नौ के बराबर नहीं है, है ना। फारेनहाइट वैल्यू जो मिलती है उसमें से अगर मान लो बत्तीस कम कर दोगे तो फिर वो नौ के इक्वल होती है। ये आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ, ये आपको समझ में आ रहा है। तो अगर ये आपको समझ में आ रहा है तो आप देखना, जैसे कि मान लो इसको फॉर्मूला में भी पुट करते तो आप क्या करते यार, आप ही देखना इधर की तरफ F माइनस आपके पास बत्तीस बटा नौ और फिर C बटा पांच करते, करते ही नहीं करते। तो अभी यहाँ पर ये रखते ये वाला वैल्यू फिर माइनस बत्तीस करते। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, डायरेक्ट इसमें से बत्तीस कम कर रहा हूँ ना। तो आप बताओ इसमें से बत्तीस कम करोगे, माइनस के आपके बत्तीस करोगे तो कितना आ जाएगा, दो से दो तो आउट हो गया, ये आपके पास तीस, तीन सौ में से तीस कम करोगे तो दो सौ सत्तर, ये आपके पास क्या है दो सौ सत्तर, और दो सौ सत्तर किसके बराबर है, नौ के। अब नौ का मान दो सौ सत्तर है तो एक का मान कितना हो जाएगा, एक का मान हो जाएगा आपके पास कितना, एक की वैल्यू हो जाएगी थर्टी, है ना। एक की वैल्यू अगर मान लो तीस है तो आपको चाहिए क्या, पांच का मान चाहिए ना, तो बस कुछ मत करो, इसको पांच से गुणा कर दो, पांच का मान हो जाएगा, कितना आ जाएगा आपके पास ये डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस। अब देखो डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस को आपको केल्विन में बदलना है, बड़ा आसान, 273 जोड़ दो यार, है ना। तो इसके अंदर प्लस कर देंगे अपन कितना, 273, है ना। तो कितना आ जाएगा 273 जोड़ते से ही आ गया ये तीन सात पांच बारह का दो हासिल एक और ये चार, ये जो बच्चे ने बताया है 423 केल्विन, ये वैल्यू निकल कर आ जाएगी जैसे जो। क्लियर? इस तरीके से क्वेश्चन करेंगे। अच्छा लिटरली हाथ खड़े करो, कितने बच्चों ने किया है सवाल? एक दो, सबका हो गया ना, शाबाश। चलो तो ये आपके पास क्या क्वेश्चन था, मैंने क्वेश्चन भी करवा दिए, यहाँ पर सवाल भी करवा दिए और साथ ही साथ आपके पास इसका आर्टिकल भी पढ़ा दिया आपको। तो अभी आपको जो है ये क्लास ही देखनी है, लगभग लगभग कंप्लीट हो जाएगा। प्रैक्टिस के लिए आप कोई सी भी बुक प्रेफर कर देना अपने कॉलेज टाइम की, है ना। कंपटीशन में क्वेश्चन एक साथ एक जगह पे नहीं मिलेंगे, आपके कॉलेज की बुक्स में एक साथ बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अभी देखो इसके बाद हम बात करते हैं आगे, इसके बाद अगला टॉपिक पढ़ते हैं। अब आप देखो पढ़ क्या रहे हो आप, आप पढ़ रहे हो Hot-Pot Session पांच, ये आपके पास क्या है पांचवा सेशन है, Hot-Pot Session फाइव।
और इसमें हम पढ़ क्या रहे हैं, विभिन्न भौतिक राशियां, मात्रक और इकाइयां पढ़ रहे हैं, है ना। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप मात्रक पढ़ाने जा रहे हो और आप विमा ना पढ़ाओ, है ना। तो अभी हम क्या बात करते हैं, विमीय सूत्रों पर बात करते हैं, है ना। तो आप हेडिंग लगाओ विमीय सूत्र, विमीय विमीय सूत्र, विमीय सूत्र, ठीक है। विमीय सूत्र बेसिकली आपके पास होती है, विमा सूत्र भी बोलेंगे इसको, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, विमा, विमा सूत्र। ये विमा आपके पास क्या है, सूत्र है, विमा सूत्र है, है ना, विमीय सूत्र या फिर आपके विमा सूत्र, डायमेंशन फॉर्मूला, डायमेंशन फॉर्मूला, ये डायमेंशन फॉर्मूला, क्लियर, विमीय सूत्र। सबसे पहले तो हमें ये समझ में आना चाहिए कि डायमेंशन फॉर्मूला, विमीय सूत्र बेसिकली होते क्या हैं। विमीय सूत्र आपके पास क्या है, होते क्या हैं, विमीय सूत्र, है ना, ऐसे आएगा ये विमीय सूत्र। अब आप देखो डायमेंशन फॉर्मूला जो होगा वो डायमेंशन फॉर्मूला बेसिकली होता क्या है कि मूल मात्रकों के प्रतीक चिन्हों से, है ना, व्यक्त जो सूत्र होते हैं उसे डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं। आप देखना डायमेंशन फॉर्मूला आपको दिखता कैसा है, एम एल टी के रेस्पेक्ट में दिखता है ना, एम एल टी के रेस्पेक्ट में दिखता है। तो बेसिकली ये एम एल टी है क्या, जैसे कि टी की बात करूं तो ये आपके पास क्या टाइम है, एल की बात करूं तो ये क्या है, लेंथ है, एम की बात करूं तो एम क्या है आपके पास, मास है, है ना। तो ये बेसिकली है क्या, ये मूल मात्रक है। तो अगर मान लो सीधी सादी भाषा में आपसे कोई पूछे क्या डायमेंशन फॉर्मूला क्या होता है, आप बोलोगे भाई साहब टेंशन मत लो डायमेंशन फॉर्मूला के बारे में, है ना। आप तो ये ध्यान रख लो कि जो फंडामेंटल यूनिट होती है उनके प्रतीक चिन्हों में जो आपके पास सूत्र रिप्रेजेंट किए जाते हैं उन फॉर्मूला को ही डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं। तो डायमेंशन फॉर्मूला क्या होता है, बोले बड़ा आसान कि मूल आपके पास क्या है, राशियों के प्रतीक चिन्हों की सहायता से व्यक्त सूत्रों को विमीय सूत्र कहते हैं, डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं, ठीक है ना। तो डायमेंशन फॉर्मूला की डेफिनेशन तो आपको क्लियर हो गई कि डायमेंशन फॉर्मूला बेसिकली होता क्या है। यहां लिखता हूं मैं, आप देखो मूल मात्रकों, मूल मात्रकों मूल मात्रकों के, मूल मात्रकों के प्रतीक चिन्हों प्रतीक चिन्हों की सहायता से, की सहायता से व्यक्त व्यक्त सूत्रों को सूत्रों को आपके विमीय सूत्र कहते हैं। सूत्रों को विमीय सूत्र विमीय सूत्र कहते हैं, डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं, ठीक है ना। तो आपके डायमेंशन फॉर्मूला एमएलटी में व्यक्त किए जाते हैं ना। तो अभी ये पहला तो ये हो गया जो मुझे नजर आया वो मैंने लिखा दिया। दूसरा आपको समझ में आना चाहिए कि इन्हें मतलब विमीय सूत्रों को, विमीय सूत्रों को सूत्रों को एमएलटी से व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है, किया जाता है, ठीक है ना। तो जो आपके डायमेंशन फॉर्मूला होता है वो जो आपको एमएलटी से रिप्रेजेंट होता है। एमएलटी बेसिकली समझना एम वास्तव में क्या है, है ना। अगर मैं बात करता हूं एम, तो एम जो है वो क्या है मेरे पास, मास, है ना। आपके पास एल जो है वो किसे रिप्रेजेंट करती है, लेंथ को। टी जो है वो किसे रिप्रेजेंट करता है, ये मेरे पर्टिकुलर टाइम को रिप्रेजेंट करता है। तो मास हुआ, लेंथ हुआ, टाइम हुआ, है ना। तो ये बेसिकली क्या है, फंडामेंटल यूनिट्स है, मूल भौतिक राशियां हैं। और डायमेंशन फॉर्मूला क्या है, मूल भौतिक राशियों के प्रतीक चिन्हों से प्रदर्शित की गई एक व्यवस्था है, है ना, जिसे हम क्या कह रहे हैं, डायमेंशन फॉर्मूला कह रहे हैं। अब आपको ध्यान रखना, इकाई विहीन राशियों के जो आपके विमीय सूत्र हैं वो आपके पास नहीं होते हैं। तो जो इकाई विहीन पद हैं वो विमा विहीन भी होंगे, जो इकाई विहीन है वो विमा विहीन भी होंगे। उतार लिया। कि सबसे बढ़िया बात जो लगी ना मेरे को, वो सबसे बढ़िया बात पता है क्या लगी, एक तो ये, ये कपड़ों पे नहीं लगता, ऐसे कर लो तो नहीं होगा, ऐसे कर लो तो नहीं होगा। वरना क्या होता है कि यार ये कपड़ों पे लग जाता था ना तो बहुत मतलब हंगामा हो जाता था यार। कपड़ों पे लगाने का मतलब है हंगामा, बहुत तगड़ा वाला हंगामा। तो डिजिटल बोर्ड का मेरे को एक जो फायदा नजर आया वो ये, इसके मार्कर से कपड़ों पे निशान नहीं होते हैं, है ना। गलती से भी क्या है, आप लेक्चर देते समय कितना ही हाथ ऊपर कर लो, इधर कर लो, टेढ़ा मेढ़ा कर लो, और जब कपड़ों पे निशान नहीं होते हैं तो बस हैप्पी परिवार, सुखी परिवार।
चलो हाँ, तो अभी आपके पास क्या है, मैं अगला पॉइंट आपको क्या देने वाला हूं, मैं अगला पॉइंट आपको देने वाला हूं कि ये रहा मेरे पास अगला पॉइंट। हम्म, क्या बोल रहा था यार, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट याद दिलाओगे मेरे को? अगला पॉइंट याद दिलाओ यार फटाफट, मैं भूल गया। अगला, अगला याद नहीं दिलाओगे क्लास आगे नहीं बढ़ाऊंगा। कमेंट बॉक्स में बताओ, ऑनलाइन वाले बच्चे बताओ, ऑफलाइन वाले बच्चे बताओ। मेरे को तो चाय का ध्यान रह गया बस के, मैं चाय पी रहा था। सोते रहते हो क्या क्लास में? ये पता नहीं मैं क्या बोल रहा था इससे पहले, थोड़ी देर पहले। यंग ब्लड हो पर याददाश्त मुझसे ज्यादा तेज है। पहले तो मैंने क्या किया था, डायमेंशन विमीय सूत्र का डेफिनेशन लिखाया भैया, फंडामेंटल यूनिट के जो है प्रतीक चिन्हों से, सिंबल से जो आपके सूत्र बनता है उसको हम डायमेंशन फॉर्मूला कहते हैं सीधी सादी भाषा में। दूसरी चीज मैंने क्या कही, मैंने ये कही कि भैया एमएलटी में व्यक्त किया जाता है, एम का मतलब ये होता है, एल का मतलब ये होता है, टी का मतलब ये होता है। तीसरी बात जो मैं कर रहा था, मैं कह रहा था कि जो इकाई विहीन है वो विमा विहीन भी होगा, है ना। इकाई विहीन राशियां जो है वो विमा विहीन राशियां होती है। तो अगर आपसे मैं कहूं आपके क्या फला फला भौतिक राशि का विमीय सूत्र क्या होगा, और आपको कहीं पर यह पता लग गया कि ये यूनिट लेस है, ये इकाई विहीन है, तो फिर आप फटाक से क्या बोलोगे कि ये विमा विहीन भी है, इसकी इकाई नहीं होगी। अच्छा ये बताओ, इसकी यूनिट नहीं होगी, है ना, मतलब एमएलटी में व्यक्त नहीं कर रहा हूं ना, ना मीटर आपके पास कोई सेंटीमीटर, मीटर आपके पास क्या है, किलोग्राम और आपके सेकंड या फिर आपके एम्पियर, किसी प्रकार की कोई यूनिट नहीं रखता, तो उसका प्रतीक आएगा क्या? नहीं आएगा ना। तो बस सिंपल सी बात हो गई। तो इस पॉइंट में हम ये लिखने वाले हैं, लिखो, महेंद्र मीणा ने जवाब दिया यार यूनिट। अच्छा यूनिट के बारे में बात कर रहे थे। अभी आप देखना हम क्या बोल रहे हैं कि इकाई विहीन राशियां विमा विहीन होती है। क्या बोलेंगे हम? इकाई विहीन राशियां, इकाई विहीन विहीन राशियां, इकाई विहीन राशियां विमा विहीन, विमा विहीन विहीन राशियां होती है, राशियां होती है। का इकाई विहीन राशियां जो है वो विमा विहीन राशियां होती है। तो ये विमा विहीन राशियों के नीचे अंडरलाइन मार देना, ठीक है। जैसे कि आपेक्षित घनत्व, ठीक है, यूनिट नहीं होती ना तो ये विमा विहीन होगी। और देख लेते हैं अपन, जैसे कि आपके पास क्या है, आपेक्षिक चुंबकनशीलता, आप बोलोगे डायमेंशन लेस। आपेक्षिक विद्युतशीलता, आप बोलोगे डायमेंशन लेस।
अरे क्लास में लाइक क्यों नहीं बढ़ रहे? क्लास के लाइक बढ़ाओ यार, पढ़ते तो ज्यादा हो, लाइक कम आते हैं। हम्म चलो क्लियर है यहाँ तक। अब देखना अपन डायमेंशन फॉर्मूला के लिए कहा जाता है कि यार ये टेबल जो है दे दी आपको और डायमेंशन फॉर्मूला मैंने कहा यार याद कर लेना। यार कुछ एक डायमेंशन फॉर्मूला आपको याद भी होने चाहिए, ऐसा मैं नहीं कहता, लेकिन मेन आपको डायमेंशन फॉर्मूला बनाना आना चाहिए। जब एक बार आप डायमेंशन फॉर्मूला बनाना सीख लोगे ना तो फिर उनको याद रखना भी बड़ा आसान हो जाता है। और इमरजेंसी में अगर मान लो कोई डायमेंशन फॉर्मूला आपको बनाना पड़ जाता है तो आप डायमेंशन फॉर्मूला बनाकर दोगे उसे, है ना। तो अभी अपन क्या करते हैं, रूट लेवल से डायमेंशन फॉर्मूला बनाना सीख, बिल्कुल बेसिक तरीके से, है ना, शुरुआत तरीके से। जैसे कि अब देखना यहाँ पर मैंने आपसे कहा ये क्या है, बोले ये कुछ भी नहीं है, ये आपके प्रतीक चिन्हों को प्रदर्शित करने की आपकी व्यवस्था है। प्रतीक से रिप्रेजेंट कर दो, डायमेंशन फॉर्मूला बन जाएगा। जैसे कि मान लो सबसे पहले उठाते हैं अपन, फर्स्ट नंबर पर उठा, उठाते हैं। ये मैंने आपके पास क्या पहले नंबर पे लिया, पहले नंबर पे मैं लेता हूँ लंबाई। मैंने पहले नंबर पे क्या ले ली, लंबाई। लंबाई। अब बताओ लंबाई में लेंथ है ना, बोले हे सर लंबाई को हम काहे पे व्यक्त करते हैं, मीटर में व्यक्त करते हैं। लंबाई को आपके पास क्या मीटर में व्यक्त करते हैं, मीटर मतलब लेंथ, है ना। अब बताओ क्या लंबाई में द्रव्यमान है? नहीं है। क्या लंबाई में आपके पास समय है? नहीं है, है ना। तो अभी आपके पास ये नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे कि भाई मास जो है, मास जो है वो नहीं है। अच्छा नहीं है का मतलब है उसके सर पे जीरो लगा दोगे। लेंथ, लेंथ है, है ना, एक है, लेंथ है, एक है, है ना। टाइम, बोले टाइम नहीं है, है ना, और टाइम नहीं है बोले नहीं है को जीरो से रिप्रेजेंट, ये एग्जिस्ट नहीं करती, तो जो एग्जिस्ट नहीं करती उस जगह पे जीरो लिखेंगे, जो एग्जिस्ट करती है कितनी एग्जिस्ट करती है ये देख के लिखेंगे के माथे पर पावर की फॉर्म में, है ना। तो आप बताओ लंबाई का डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो गया, M zero L one T zero, समझ में आ गया, है ना, वेरी गुड। लंबाई के बाद देखना दूसरे नंबर पे बात करता हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं आपके क्षेत्रफल पर, मैं बात कर रहा हूं आपके क्षेत्रफल पर। तो क्षेत्रफल बेसिकली क्या होता है? आप बोलोगे गुरुजी क्षेत्रफल मतलब लंबाई इंटू चौड़ाई। अगर आयत आपका बेसिक रूट लेवल पर जो ज्योमेट्री है वो आयत है आपकी, तो क्षेत्रफल हम कैसे ज्ञात करते हैं? बोले लंबाई को चौड़ाई से गुणा करते हैं तो क्षेत्रफल आ जाता है, है ना। तो क्षेत्रफल आप कैसे निकालते हो? बोले लंबाई को जब आपके पास चौड़ाई से गुणा किया जाता है तो क्षेत्रफल आ जाता है, है ना? तो क्षेत्रफल आ जाता है। तो एक बात बताओ, क्या आपके इस एरिया में द्रव्यमान है? मास नजर आ रहा है क्या आपको यहाँ पे? आप बोलोगे गुरुजी नजर नहीं आ रहा है, मास नहीं है। तो ये मास नहीं है और मास नहीं है जीरो। अच्छा लंबाई है, लंबाई है कितनी बार है? ये रही एक लेंथ और ये रही एक लेंथ। अभी मैं बोलूं मीटर मीटर और इसका एरिया जो दूंगा वो जिसका जो आपके एरिया में रिप्रेजेंट करूंगा वो रिप्रेजेंट करूंगा वर्ग मीटर में, क्योंकि मीटर को मीटर से गुणा करेंगे तो वर्ग मीटर हो जाएगा। या फिर हम लिखते हैं इसको ऐसे मीटर स्क्वायर में, ऐसे लिखते हैं कि नहीं लिखते? मीटर स्क्वायर में। तो अभी आप देखो लेंथ है और लेंथ कितनी है? दो। क्या टाइम एग्जिस्ट करता है? हा? क्षेत्रफल में समय एग्जिस्ट करता है क्या? तो नहीं सर, नहीं करता एग्जिस्ट। तो इसका मतलब टाइम जो है वो कितना हो जाएगा? जीरो। तो अगर मैं आपसे बोल, बोलता हूं कि आपके क्या है क्षेत्रफल का विमीय सूत्र क्या है, तो आप बोलोगे M zero L two T zero, ये इसका विमीय सूत्र है। अक्सर क्या होता है ऐसे छोटी छोटी आपके विमीय सूत्र आते हैं ना, और लड़के ने केवल गाइड की सहायता से या कोई टेबल रट के बैठा हुआ है, ये ना समझ रहे हो ना, रट्टू की बात कर रहा हूँ, रट्टू तोता टाइप, कठिन कठिन तो याद करके बैठा हुआ उस्ताद हो, और आसान सी पे आपकी आउट हो गया, आसान सी का जवाब नहीं दे पाया। वो नहीं होना चाहिए, आप आसान से कठिन की तरफ जाओ। ये नहीं कि आपको कोई टेबल दे दिया और 20-25 डायमेंशन फॉर्मूला याद करके रट करके आप बैठे हुए हो वहां पर, ठीक है, और उसने क्या पूछा उसमें से एक भी नहीं पूछा, उसने से उठा के बस बेसिक सा क्वेश्चन पूछा आपसे और उसमें आप घूम गए, कारण कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। अच्छा देखो और बात करते हैं, तीसरे नंबर पे चलते हैं अपन। यहाँ पर हम बात करते हैं आयतन। आयतन, ठीक है, अभी आयतन को आप कैसे करते हो? बोले आयतन सर लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई होता है। वॉल्यूम हम कैसे निकालते हैं? बोले लंबाई को चौड़ाई से गुणा करो और फिर ऊंचाई से गुणा कर दो तो आपके पास क्या है, आयतन निकल जाता है। तो ये होता क्या है, बोले लंबाई, लंबाई इंटू चौड़ाई, चौड़ाई इंटू आपके पास ऊंचाई, है ना। अगर आप इसको करोगे, मतलब ये भी आपके मीटर में, ये भी मीटर में और ये भी मीटर में है ना, तो ये आपके पास इसकी यूनिट जो निकल कर आएगी वो होगी आपके घन मीटर, मतलब मीटर क्यूब, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पर आ, मास नजर आ रहा है क्या आपको, द्रव्यमान नजर आ रहा है क्या? आप बोलोगे नहीं गुरुजी द्रव्यमान नजर नहीं आ रहा है। द्रव्यमान नजर नहीं आ रहा है तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। अभी लेंथ नजर आ रही है और लेंथ कितनी नजर आ रही है, तीन।
लेंथ नजर आ रही है और लेंथ कितनी नजर आ रही है, तीन। और आपके पास क्या है, टाइम जो है वो नजर ही नहीं आ रहा है, तो जो नजर नहीं आ रहा है उसके लिए जीरो, जो नजर आ रहे हैं तो आप ये देखोगे कितनी बार नजर आ रहे हैं, जितनी बार नजर आ रहे हैं उतने बार आपके क्या है पावर पे लिख दोगे उसकी। तो यहाँ मुझे तीन बार आपके लंबाइयां दिख रही है, लेंथ नजर आ रही है, एक दो तीन, इसलिए मैंने आपके पास एल की पावर तीन लिख दिया है। आज समझ में आ रहा है? वेरी गुड। चलो आगे बात करते हैं अपन। हम्म, के बाद देखो चौथे नंबर पे चलते हैं, है ना। तो इसके बाद हम बात करते हैं समय। समय, ठीक है। अब बताओ समय को आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो? सेकंड से, सेकंड से, ठीक है ना। अब मैं इसका डायमेंशन फॉर्मूला दे रहा हूं, तो आप बताओ क्या समय को व्यक्त करते समय द्रव्यमान की आवश्यकता है? नहीं है। क्या लंबाई की आवश्यकता है? नहीं है। टाइम है सेकंड, और सेकंड आपके पास कितनी बार आ रहा है? केवल एक बार आ रहा है। तो यहाँ पर आपके पास क्या है, टाइम के ऊपर केवल एक लिख दोगे। तो जो आपके जो है आपके यहाँ पर आ, समय है उसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M zero L zero T one, M zero L zero T one, ये आपके समय का डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा। अभी देखो इसके बाद आगे बात करते हैं चौथे के बाद पांचवें नंबर पर। पांचवें नंबर पर यहां पर हम बात करते हैं द्रव्यमान। द्रव्यमान, अगर आप द्रव्यमान का डायमेंशन फॉर्मूला देना चाहते हो तो द्रव्यमान का डायमेंशन फॉर्मूला आपके पास क्या हो जाएगा, द्रव्यमान को कायम रिप्रेजेंट करते हैं अपन किलोग्राम में, किलोग्राम में। अब मुझे बताओ यहाँ पर मास है एक, ठीक है, लेंथ एग्जिस्ट नहीं कर रही है, टाइम एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है, तो जो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है वहां क्या करेंगे हम, जीरो। और मास एक बार एग्जिस्ट करता है, लेंथ नहीं है, टाइम आपके पास नहीं है, तो जो मास है, द्रव्यमान है, उसका डायमेंशन फॉर्मूला होगा M one L zero T zero. बता लो फटाफट, चलो क्लियर। इसके बाद देखो यहां से आगे बात करते हैं अपन, आ गया होगा आपको बेसिक बेसिक सी आपके क्या है बना के दिखा दिया आपको। और देखते हैं छठे नंबर पे देखते हैं। अब जैसे कि मान लो आ, हम वेग से चालू करते हैं, वेग है ना, तो ये आपके पास क्या है, वेग। अब देखो वेग बेसिकली क्या होता है, वेग का यूनिट पकड़ो आप तो सीधे। अब अपन क्या करेंगे, सीधे इकाइयां पकड़ेंगे। एक बात तो समझ में आ गई कि यार डायमेंशन फॉर्मूला जो है, तो ये क्या होता है, ये होता है मीटर प्रति सेकंड।
है ना, मीटर प्रति सेकंड। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, आपके पास मीटर और ये सेकंड इनवर्स, मीटर और सेकंड इनवर्स। उस सेकंड को उठा के ऊपर लेकर आ गया मैं, है ना। तो आप बताओ सेकंड जब ऊपर आया तो पावर आपके नेगेटिव हो गया, वेरी गुड, पावर नेगेटिव हो गया। अब मुझे बताओ, मेरे को अगर वेग का डायमेंशन फॉर्मूला देना है, क्या यहाँ मुझे मास नजर आ रहा है? मास नजर नहीं आ रहा ना, तो मास नजर नहीं आ रहा है तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, मास को जीरो कर दिया। लेंथ नजर आ रही है आपको? बोले हाँ गुरुजी लेंथ नजर आ रही है, और लेंथ आपके पास एक नजर आ रही है। टाइम नजर आ रहा है? यस, और टाइम आपके पास नेगेटिव में आ रहा है, नीचे की तरफ था, आपको पता है नीचे वाले पद को ऊपर लेकर आते हैं तो नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, टी माइनस वन। तो वेग जो है उसका डायमेंशन फॉर्मूला ये आएगा। अच्छा बताओ, वेग का डायमेंशन फॉर्मूला ये आएगा तो एक और वेग से मिलती जुलती राशि है जिसको हम कहते हैं चाल, है ना, चाल। तो चाल जो है उसको भी तो आप मीटर प्रति सेकंड में व्यक्त करते हो, है ना। तो आप देखो ये आपके पास जो है वेग और चाल, इन दोनों के विमीय सूत्र एक ही आएंगे, M zero L one T minus one, ठीक है। ये देखो दोनों के डायमेंशन फॉर्मूला जो है वो बिल्कुल एक जैसे आ रहे हैं, दोनों के डायमेंशन फॉर्मूला बिल्कुल एक जैसे आ रहे हैं, ठीक है। तो वेग जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है और चाल जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है। डेफिनेशन दोनों का अलग अलग है, डायमेंशन फॉर्मूला फॉर्मूला हो एक मतलब यूनिट एक जैसी होने के कारण आपके डायमेंशन फॉर्मूला सेम निकल कर आ रहा है, ठीक है ना। चलो आगे बात करते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं त्वरण पर। आठवें नंबर पर हम बात करेंगे त्वरण। त्वरण आपके पास क्या होता है, बोले वेग में परिवर्तन की दर होती है, है ना। त्वरण की यूनिट क्या होती है, बोले मीटर, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यही होती है ना, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब मुझे बताओ एक बार कि अगर मैं सेकंड स्क्वायर को ऊपर लेकर आऊंगा तो ये होगा कि नहीं होगा? बोले हाँ सब, सेकंड अगर ऊपर आएगा तो सेकंड की पावर आपके माइनस दो हो जाएगी, है ना। अब चलो डायमेंशन फॉर्मूला लिखते हैं। मास नजर आ रहा है यहाँ पे आपको? मास नजर नहीं आ रहा, है ना। तो मास नजर नहीं आ रहा तो जो नजर नहीं आ रहा उसके लिए पावर जीरो करोगे आप, है ना। लेंथ आपको नजर आ रही है, बोले हाँ लेंथ नजर आ रही है, लेंथ आपके एक है, ठीक है। टाइम, बोले टाइम नजर आ रहा है और टाइम जो है वो माइनस दो आएगा सर, है ना। M zero L one T minus two, ठीक है। ये आपके पास क्या हो जाएगी, एक्सेलरेशन, त्वरण का डायमेंशन फॉर्मूला होगा। अब आप देखना क्या इनको रटने की जरूरत है, हा? अभी मैं आपको एक टेबल बनवाऊंगा जिसमें सभी की राशि, सभी की यूनिट्स लिखी होगी, सभी की इकाइयां लिखी होगी। तो लगभग लगभग जिनकी भी इकाइयां आपको पता है उनके लिए आप डायमेंशन फॉर्मूला लिख सकते हो। जैसे हम धारा की बात करते हैं, रूट धारा की बात करता हूँ, तो यहाँ पर जैसे कि मान लो आपको धारा के लिए लिखना है फॉर्मूला, तो ज्यादा लंबा हो जाएगा यार ना, हटाते हैं इसको। धारा, तो मुझे बताओ धारा जो है वो एक फंडामेंटल क्वांटिटी है या नहीं है?
करंट एक फंडामेंटल क्वांटिटी है ना, और फंडामेंटल क्वांटिटी के जो प्रतीक चिन्ह थे उन्हीं की सहायता से हम जो सूत्र लिख रहे थे उन्हें विमीय सूत्र कह रहे थे, है ना। तो करंट के लिए डायमेंशन फॉर्मूला क्या होगा? कमेंट बॉक्स में करो यार करंट का डायमेंशन फॉर्मूला। ये ऐप पर जो बच्चे पढ़ रहे हैं और यूट्यूब पे भी जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना, वो यहाँ वाले बच्चे तो बताओ क्या होगा, समझ में आ गया ना? हाँ तो बताओ क्या होगा। Good, very good, A one, है ना। अब देखो यहाँ पर इसको काय में करेंगे हम, एम्पियर में व्यक्त करते हैं, एम्पियर में व्यक्त करते हैं, ठीक है। और यहां मैं इसका डायमेंशन फॉर्मूला दूंगा ए वन। आपने तो कहा कि प्रतीक चिन्ह लिख दो, एक एम्पियर को ए से रिप्रेजेंट करते ए वन। और अगर आप ज्यादा प्रिसाइज होना चाहते हो, है ना, ऐसे नहीं बताना चाहते हो तो आप ऐसे कर दो, ये आपके पास एम नहीं है, लेंथ नहीं है, टी नहीं है, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा ए वन, ठीक है। तो हम इस तरीके से भी M zero L zero T zero A one ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसका, क्लियर। तो ये तो खैर अभी नहीं करते अपन बात, नेक्स्ट पे उतार लिया तो उतार रहे हो, चलो इसके बाद देखो आगे, हम्म नौ के बाद दस, नौ तक हो गया ना वहां पे, वेरी गुड, नौ तक हो गया। इसके बाद दस, तो देखो वेग का आपने निकाल लिया, इसके अलावा चाल का आपने निकाल लिया, त्वरण का निकाल लिया, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं बल। बल तो बताओ बल जो होता है वो क्या होता है? बल आपके पास क्या होता है? F बराबर एम ए, फॉर्मूला पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, है ना। F बराबर आपके पास क्या है, एम ए, है ना। तो यहां पर आप देखो F is equal to M A वाला फॉर्मूला पड़ा हुआ है। यहाँ पर आप देखना ये M और A, अगर मैं बात करूं F, F is equal to M A, ये मास और ये आपके पास क्या एक्सेलरेशन, है ना। अब आप देखो मास जो है, ये मास तो ये अपन ने क्या किया, किलोग्राम में लिख दिया, है ना। और ये आपके पास क्या है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में लिख दिया, ठीक है। अभी आप देखना इसको मैं आपके ठीक करते हैं थोड़ा सा, ये आपके किलोग्राम हो गया, ये मीटर हो गया, और ये आपके पास एस माइनस, है ना। और इनके आपके पास क्या है, प्रतीक चिन्हों से ही मैं क्या देने वाला हूं, बल के लिए डायमेंशन फॉर्मूला देने वाला हूं। तो बल के डायमेंशन फॉर्मूला को लिखवाओ। आप बताओ मास नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? मास नजर आ रहा है, तो मास आपके पास कितना नजर आ रहा है आपको, एक, है ना। लेंथ कितनी नजर आ रही है, तो लेंथ भी गुरुजी एक ही नजर आ रही है यहाँ पे, है ना। अच्छा टाइम कितना नजर आ रहा है, तो साहब टाइम आपके पास माइनस दो नजर आ रहा है, सेकंड स्क्वायर है तो ऊपर की तरफ आएगा तो माइनस पावर हो जाएगी, ये माइनस दो, है ना। तो बल का जो आपके पास विमीय सूत्र है वो है M one L one T minus दो, है ना।
ठीक है, बल क्लियर है। इसके बाद हम बात करते हैं कार्य पर, है ना। ग्यारहवें नंबर पर हम बात करते हैं कार्य पर। अब देखो कार्य बेसिकली होता क्या है, ठीक है, ये किसी भी वस्तु पर आरोपित बल और बल की दिशा में हुए विस्थापन का गुणनफल जो है वो कार्य कहलाता है। कार्य यही तो होता है कि आपने क्या किया, किसी भी वस्तु पर बल लगाया और बल लगाने की दिशा में वो जितना आपके पास क्या डिस्प्लेस्ड हुई, जितना आपके विस्थापन उसने प्राप्त किया, है ना, उस विस्थापन के गुणनफल को हम क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। तो आप देखना यहाँ पर W बराबर क्या होगा, F इंटू आपके D होता है। अभी F जो है वो तो आपको क्लियर है, D जो है वो आपके दूरी है, तो ये भी क्लियर हो जाएगा। तो अभी आप देखना F बेसिकली आपके पास क्या है, किलोग्राम मीटर, और ये आपके पास सेकंड माइनस दो, और ये आपके पास क्या है, मीटर। तो अगर मान लो इसको मैं सही करता हूं तो क्या हो जाएगा, किलोग्राम हो गया, ये मीटर स्क्वायर हो गया, और ये सेकंड, ये सेकंड माइनस दो हो गया। अब आप इसको देखकर जो है इसका डायमेंशन फॉर्मूला लिख सकते हो। ये आपके डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा, बोले मास है, बोले एक बार है सर मास, है ना। लेंथ, बोले लेंथ भी सर है, लेंथ आपके पास दो बार है, टाइम की पावर तो आपके पास माइनस दो है, ठीक है। ये आपके पास क्या हो जाएगा, कार्य का डायमेंशन फॉर्मूला हो जाएगा, है ना। तो कार्य का डायमेंशन फॉर्मूला क्या हुआ, M one L two T minus up. और अगर आपको समझ में आता है कि यार कार्य जो होता है वो होता है एफ इंटू डी, और एफ का डायमेंशन फॉर्मूला क्या है, M one L one T minus आपके पास दो, तो लेंथ एक बढ़ रही है तो यहाँ पे लेंथ एक बढ़ा दो, क्योंकि देखो ये केवल विस्थापन से तो गुणा होगा, केवल विस्थापन से तो गुणा होगा, तो जैसे ही विस्थापन से गुणा करोगे केवल केवल आपको क्या करना है, एक लेंथ बढ़ाना है, और एक लेंथ बढ़ाते से देखो ये फॉर्मूला और इस फॉर्मूला, इन दोनों को कंपेयर करो आप। इसमें क्या किया, ये बल और इनटू आपके पास क्या है, विस्थापन। तो जैसे ही आपके पास मीटर को मीटर स्क्वायर करोगे, ये आपके जो बल है वो कहाँ कन्वर्ट होकर आ जाएगा आपके, और ये चलो उतारो, डन है यहाँ तक। चलो अभी कार्य का भी निकल गया, बल का भी निकल गया, तो हम्म।
अब हम बात करते हैं कार्य के बाद ऊर्जा की बात करते हैं। ऊर्जा बेसिकली होगी क्या, ऊर्जा बेसिकली होती क्या है? हम बोलते हैं कि कार्य करने की जो क्षमता है वो ऊर्जा है। कार्य करने की जो क्षमता है वो क्या है, ऊर्जा है, है ना। तो जब हम आपके एनर्जी को व्यक्त करते हैं तो व्यक्त करते हैं W इंटू टी से, W इंटू टी से। तो एक बात बताओ, अभी आपको ये समझ में आने लग गया होगा कि W जो है वो क्या है, वर्क डन, और वर्क डन की डायमेंशन फॉर्मूला इन्होंने ये लिखी हुई है। यहाँ पर एक आपके पास क्या है, टी टाइम और आ गया है, है ना। तो अगर मैं एक टाइम और इसको दूंगा, है ना, तो ये माइनस दो और वो प्लस का होगा। अब देखना मैं क्या करने वाला हूं, यहाँ पर मैं डायमेंशन फॉर्मूला से मैं ई का डायमेंशन फॉर्मूला निकाल रहा हूं। तो इस आपके पास वर्क डन का डायमेंशन फॉर्मूला कितना है, M one L two T minus दो, और ये क्या है, बोले गुरुजी टाइम है, है ना। तो क्या मैं यहां पर ऐसे कर सकता हूं, कर सकते हैं ना। अब आप बताओ यहां पर आपके पास इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, M one L two T minus one. इसका मतलब ऊर्जा का डायमेंशन फॉर्मूला आपके पास क्या आया, ये रहा M one L two T minus one जो है वो आपके एनर्जी का डायमेंशन फॉर्मूला है, ऊर्जा का विमीय सूत्र है। अच्छा चलो ऊर्जा का आ गया, तो अभी हम शक्ति पर भी बात कर ही लेते हैं, है ना। अब आपको समझ में आएगा कि शक्ति का डायमेंशन फॉर्मूला आप कैसे निकालोगे। तेरहवें नंबर पर मैं बात करता हूं शक्ति। अब मुझे बताओ शक्ति बेसिकली होती क्या है, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, है ना। शक्ति क्या होगी, कार्य करने की दर जो है वो शक्ति कहलाएगी। तो आप बताओ कार्य करने की दर, तो ये आपके पास क्या है, P बराबर W बटा T। W basically work done है, है ना, और T आपके पास टाइम है। अब मुझे एक बात बताओ, ये आपके पास जो है W कार्य, उसका डायमेंशन फॉर्मूला तो वो लिख रखा आपने, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, M one L two T minus two, ठीक है ना। और ये समय, समय को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, बोले T1 से रिप्रेजेंट करेंगे। इन भैया को ऊपर लेके जाओगे तो टी माइनस वन होंगे कि नहीं होंगे ये, और टी माइनस वन होते से माइनस दो और माइनस एक मतलब माइनस तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो पावर है उसके लिए डायमेंशन फॉर्मूला क्या होगा, M one L two T minus three, ठीक है ना। ये आपके पास डायमेंशन फॉर्मूला निकल कर आएगा। अभी धीरे धीरे आपको हवा लगने लग गई होगी किस तरीके से हम डायमेंशन फॉर्मूला बना रहे हैं, आपने किस तरीके से बनाना है, है ना। ये जबरदस्ती याद करने की कोशिश मत करना। अक्सर क्या होता है कि बच्चा इसके साथ जबरदस्ती करता है, जबरदस्ती के काम बड़े खतरनाक है, दिमाग की नसें खींचने लग जाती है, सर दर्द होता है, घबराहट होती है, चिंता होती है, है ना। वो नहीं करना है आपको। घर जाना है, ठंडा पानी पीना है, ठंडा पानी पीकर एक एक डायमेंशन फॉर्मूला को डिराइव करना है, ठीक है। और फिर उसमें से जो कुछ बच जाता है उनको क्या करना है, आपको लर्न कर लेना है। अभी लर्निंग पार्ट वाला पोर्शन कम कर लिया अपन ने, समझने वाला पोर्शन अपन ने ज्यादा कर लिया।
ऑनलाइन वाले बच्चे फटाफट बताओ, क्लियर है? बोले हाँ गुरुजी चीजें क्लियर है। चलो इसके बाद और देखते हैं अपन, यहीं से आपके पास क्या चीजें और समझते हैं। अब आप देखना, ये आपके पास चौदह नंबर पे चलते हैं अपन। अभी हम बात करते हैं जैसे कि मान लो कार्य का हो गया है ना, इसके अलावा आपके बल हो गया, बल के बाद आपके ऊर्जा हो गई, ऊर्जा के बाद आपके शक्ति हो गई। अभी हम बात करते हैं आपके दाब, ठीक है, दाब, प्रेशर। तो प्रेशर बेसिकली क्या होता है यार, पर यूनिट एरिया पर अप्लाइड फोर्स। प्रेशर बेसिकली क्या होता है, पर यूनिट आपके एरिया पर अप्लाइड फोर्स। हम कहते हैं ना प्रति इकाई क्षेत्रफल पर आरोपित बल जो है वो दाब के रूप में परिभाषित किया जाता है, है ना। तो बेसिकली P जो है वो F डिवाइडेड बाई A होगा। P बराबर जो है वो क्या होगा, F डिवाइडेड बाई A होगा। और F क्या होता है, F का डायमेंशन फॉर्मूला, F का डायमेंशन फॉर्मूला ये रहा। अभी देखो डायमेंशन फॉर्मूला आपको धीरे धीरे याद भी रखने पड़ेंगे यार। डायमेंशन फॉर्मूला इसी पे था ना, ये रहा F का डायमेंशन, ठीक है ना। F का डायमेंशन फॉर्मूला या फिर नहीं याद है तो देखो MA है ना। तो आपके पास क्या है M one L one T minus two, ये आपके पास क्या F का डायमेंशन फॉर्मूला है। और इस डायमेंशन फॉर्मूला से हम क्या कर रहे हैं, आपके पास हमारे P का डायमेंशन फॉर्मूला डिजाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो गया का डायमेंशन फॉर्मूला, हाँ M one L one T minus दो, ठीक है। ये आपके पास एम हो गया और ये आपके पास ए हो गया, ठीक है ना। एम ए नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा, एम और ए, ठीक है। और नीचे आपके पास क्या है, एरिया है। अच्छा एरिया का डायमेंशन फॉर्मूला भी लिखवाया था मैंने, एरिया का डायमेंशन फॉर्मूला लिखवाया था एल टू, है ना। एरिया का क्या लिखवाया था आपके पास एल टू, ठीक है ना। तो अब कुछ नहीं करना है, इसको ऊपर की तरफ लेके जाना है। तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला आपके पास क्या आएगा, अब देखो मास तो एक ही रहने वाला है ये। अभी आप बताओ ये जब ऊपर जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा, है ना, और ये एल आपके पास एक है तो लेंथ आपके पास कितनी होगी, माइनस वन हो जाएगी, और टी जो है वो आपके पास टी माइनस दो रहने वाला है। इसका मतलब प्रेशर के लिए डायमेंशन फॉर्मूला जो है वो क्या हो जाएगा आपके पास M one L minus one T minus दो हो जाएगा। ये आपके पास दाब हो गया। अच्छा दाब के बाद फिर आगे बात करते हैं अपन, ठीक है। अभी हम बात करते हैं संवेग, है ना। संवेग, तो संवेग बेसिकली क्या होता है? P is equal to M V. संवेग आपके पास क्या होगा? P is equal to आपके mv, ठीक है ना। अब आप देखना m जो है वो कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हो? किलोग्राम में। P आपके पास क्या होता है? मीटर, और ये सेकंड इनवर्स, ऐसे कर दूं ना, मीटर पर सेकंड, सेकंड इनवर्स हो जाएगा। तो अभी आप बताओ संवेग का डायमेंशन फॉर्मूला यहां से लिखना है, तो बोलो कौन लिखवाएगा? वेरी गुड, शाबाश। बोले M1 लिख दो सर। इसके अलावा लेंथ कितनी आएगी? एक ही है, बोले L1 लिख दो। और बोलो वेरी गुड, आपके पास क्या है? T माइनस दो या minus one? T minus one, ये हो जाएगा M one L one T minus one, है ना, M one L one T minus one. Mahendra, Meena, Pooja Dangi, ये क्लियर है? अगर चीजें क्लियर हैं तो बोलो यस सर। चलो अब देखना, डन यहाँ तक। चलो अभी इसके बाद देखना, ये ऑनलाइन वाले बच्चों को समझो, ये ऑफलाइन वाले बच्चों को उतारना जरूरी है, और इसीलिए बीच में जो है आपका गैप आता है, तो वो गैप आपको थोड़ा सा एडजस्ट करके चलना पड़ेगा। और अगर आप भी वास्तव में आ, साथ के साथ नोट कर रहे हो ना, तो आपको भी वो इंटरवल चाहिए, वो टाइम चाहिए चाहिए, ठीक है ना। ये नहीं कि आप केवल वीडियो देख रहे हो, ये कोई आपके पास मतलब समझो क्लास है तो क्लास क्लास के तरीके से चलेगी, लगातार स्पीड भी नहीं बनता कि आप बिल्कुल बर्निंग ट्रेन की तरह चल रहे हैं, कोई आपके बीच में गैप ही नहीं आ रहा है, है ना, बीच में डिले आता है। जैसे कि मान लो मैं आपको समझा रहा हूँ इन ऑफलाइन के बच्चों को, तो उनसे पूछा भी जाना जरूरी है, है ना, इनको उतारने के लिए टाइम भी देना जरूरी है, इनको कोई असाइनमेंट देके यहीं पर चेक करना कि इनको आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है, वो भी करना बहुत जरूरी है। तो एक क्लास के लिए वो जितने भी चीजें जो आपके लर्निंग और अधिगम के लिए जरूरी होते हैं, वो सारे के सारे काम क्लास में होते हैं। तो इसीलिए क्या है, आपने इस बात का ध्यान रखना है, और आप भी साथ के साथ में पढ़ोगे तो आपको भी वो टाइम इंटरवल चाहिए चाहिए होगा। अच्छा, अभी मैं बात कर रहा था, जैसे आघूर्ण ले लो आप, तो, तो आघूर्ण, आघूर्ण आपके पास क्या होता है? टो होता है ना, तो आघूर्ण क्या होता है बोलो? हाँ यस, आघूर्ण। ऐसे क्या करते हो यार, मजा नहीं आता ऐसे।
आघूर्ण के बारे में कोई भी बच्चा या ऑनलाइन पे बच्चा जो पढ़ रहा है आघूर्ण के बारे में, अरे टो इज इक्वल टू क्या होता है, एफ इंटू आर, ठीक है, एफ इंटू आर। तो टो जो होगा वो टो होगा आपके पास एफ इंटू आर. तो यहाँ पर आपके पास क्या है, आरोपित बल और आपके पास क्या है, आरोपित बल और आपके पास क्या है उसकी दूरी। तो जिस जगह पर भी आपके पास रेडियस है जहां पर आपके घूर्णनशील वस्तु पर लगता है ना आपके, तो ये आपके F इंटू आर। अब F की डायमेंशन फॉर्मूला तो ये रही आपके पास, जस्ट F की डायमेंशन फॉर्मूला। आपको एक रेडी इसमें और ऐड करनी है, मतलब एक लेंथ इसमें और ऐड करनी है। तो डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आप देखना ये आपके M1, ये L1 है, एक और ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा L2, और ये आपके पास क्या है T minus दो, टी माइनस दो। अच्छा, द्वितीय आघूर्ण की अगर बात करें, सत्रह नंबर पर हम बात करते हैं द्वितीय आघूर्ण। द्वितीय आघूर्ण, तो द्वितीय आघूर्ण आपके पास क्या होता है, ये होता है टो डैश, और टो डैश होता है आपके पास टो इंटू आर, ठीक है। द्वितीय आघूर्ण जो होता है वो होता है टो डैश, और टो डैश बेसिकली होता है टो इंटू आपके पास क्या है आर। अब आप देखो टो का डायमेंशन फॉर्मूला ये रहा, दिख रहा है टो का डायमेंशन फॉर्मूला। अब इस टो के डायमेंशन फॉर्मूले को अगर मैं एक लेंथ से और इंट्रोड्यूस करवा दूं तो ये आपके पास क्या सेकेंड टॉर्क हो जाएगा, है ना। तो किसी भी वस्तु पर आरोपित द्वितीय आघूर्ण का डायमेंशन फॉर्मूला ये हो जाएगा M one L three T minus आपके टू हो जाएगा, है ना, टी माइनस आपके टू हो जाएगा। आई होप डायमेंशन फॉर्मूला के कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए होंगे, ठीक है। मतलब अभी अगर मान लो अपन सारी डायमेंशन फॉर्मूला बनाए ना, मतलब अधिकांश डायमेंशन फॉर्मूला बनाए, मुझे लगता है एक क्लास और चाहिए डायमेंशन फॉर्मूला की। और अगर आपको लगता है कि हाँ सर एक क्लास डायमेंशन फॉर्मूला की और होनी चाहिए, ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में लिखना, अपन लगभग लगभग सारी डायमेंशन फॉर्मूला इस जगह बनाएंगे, डिराइव करेंगे, और आप भी इसी तरीके से लर्न करना। ऐसे मत करना कि एक जगह पे लिखा और बस उसको याद कर रहे हो टेबल की तरह, तो याद करने की कोशिश मत करना, एक तो मेहनत भी बहुत ज्यादा हो जाएगी और मजा भी नहीं आएगा। लेकिन अगर आप डिराइव करोगे, क्योंकि यूनिट लगभग लगभग आपको याद है, मोस्ट ऑफ जो क्वांटिटीज है उनकी यूनिट आपको याद रहने वाली है, और अगर यूनिट याद रहने वाली है तो वो डायमेंशन फॉर्मूला बहुत आराम से आप डिजाइन कर सकते हो। तो जो बहुत आसानी से आप, आप बना सकते हो उसको हम लर्न क्यों करें, है ना, दिमाग पर स्ट्रेस क्यों डालें, ज्यादा लोड क्यों रखें, ठीक है ना। तो बस ये चीज है, बनाने का मकसद यही था। तो मुझे लगता है आज के लिए इतनी बात जो है वो काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हो, पहली बार dj sir classes पर आए हो और मुझसे टेक्निकल पढ़ रहे हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। क्लासें आपको बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और एग्जाम के अंदर आपके पक्का पक्का यहाँ से क्वेश्चन निकल कर आने वाले हैं।
ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपने प्रैक्टिस करनी बहुत जरूरी है, क्योंकि जो भी पढ़ा रहा हूं उसकी प्रैक्टिस किए बिना कुछ नहीं होने वाला। और प्रैक्टिस के लिए आप जाओगे dj sir classes के ऐप पर, ऐप पर जाकर आपको टेस्ट वन परचेस करना है। टेस्ट वन आपको मिलेगा अभी फिलहाल ऑफर में पचास रुपए में मिल रहा है कंप्लीट एक साल के लिए, जिस पर चार हजार तीन सौ प्लस टेस्ट अवेलेबल हैं। तो वहां पर आप मॉक प्रैक्टिस कीजिए और यहाँ पर आप क्लास लीजिए और अपनी तैयारी को दुरुस्त। आज के लिए इतना ही, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।